स्मरणीय तथ्य भाग बीस एवं भाग इक्कीस, संविधान संशोधन प्रक्रिया तथा अस्थायी संक्रमणकालीन एवं विशेष उपबंध। नंबर एक, भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया संबंधी उपबंध अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किए गए हैं। नंबर दो, वे संशोधन जो संसद के साधारण बहुमत से पारित अधिनियम द्वारा कर दिए जाते हैं उन्हें अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत किया गया संशोधन नहीं माना जाता। नंबर तीन, नए राज्यों के सृजन, भारत संघ में प्रवेश, राज्यों के क्षेत्र, सीमा, नाम में परिवर्तन, विधान परिषदों के सृजन एवं उत्सादन, अनुसूची दो के अंतर्गत आने वाले शीर्ष पदाधिकारियों के वेतन, भत्ते, नागरिकता की प्राप्ति एवं समाप्ति, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि, पांचवीं तथा छठवीं अनुसूची के अंतर्गत आने वाले अनुसूचित क्षेत्रों एवं जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन संबंधी उपबंधों आदि में परिवर्तन करने संबंधी विधेयक साधारण बहुमत से पारित किए जाते हैं। नंबर चार, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन की सबसे कठोर प्रक्रिया उन मामलों में अपनाई जाती है जो देश के संघात्मक ढांचे को प्रभावित करते हैं। ऐसे विधेयकों को पारित करने के लिए संसद के प्रत्येक सदन के दो तिहाई बहुमत के साथ ही न्यूनतम देश के पचास प्रतिशत राज्यों के विधानमंडलों के अनुसमर्थन की आवश्यकता होती है। नंबर पाँच, उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों की शक्तियों में परिवर्तन करने, संघ एवं राज्यों के बीच विधायी शक्तियों को वितरण, राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति, संघ एवं राज्य की कार्यपालिका शक्ति में विस्तार, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन की संसद की शक्ति एवं इसकी प्रक्रिया में परिवर्तन आदि ऐसे मामले हैं जिनसे संबंधित विधेयकों पर आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडलों के अनुसमर्थन की आवश्यकता होती है। नंबर छह, संविधान संशोधन के संदर्भ में चौबीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस अधिनियम के माध्यम से अनुच्छेद तेरह में खंड चार जोड़ते हुए घोषणा की गई कि संसद को मूलाधिकारों को संशोधित करने या कम करने का अधिकार है। नंबर सात, इस परिप्रेक्ष्य में यह उल्लेखनीय है कि संविधान का अनुच्छेद तेरह दो मूलाधिकारों के अल्पीकरण के विरुद्ध है, किंतु चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर अनुच्छेद तेरह की विधिक व्यापकता को सीमित तथा स्पष्ट करता है। नंबर आठ, अनुच्छेद तेरह के खंड दो और चौबीसवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के परिप्रेक्ष्य में केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का उन्नीस सौ तिहत्तर वाद अत्यंत महत्वपूर्ण है।
नंबर नौ, मुख्य न्यायाधीश श्री सीकरी की अध्यक्षता वाली तेरह सदस्यीय पीठ ने इस वाद में सर्वप्रथम संविधान के मूल ढांचे के सिद्धांत का प्रतिपादन किया और कहा कि संसद को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत मूलाधिकारों में संशोधन या अल्पीकरण की शक्ति प्राप्त है, किंतु संशोधन उसी सीमा तक होने चाहिए जिससे संविधान का मूल ढांचा प्रभावित ना हो। अर्थात संसद को यह ध्यान रखना होगा कि संविधान का मूल तत्व या उसका आधारभूत ढांचा अक्षुण्ण रहे। नंबर दस, इस प्रकार केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य वाद उन्नीस सौ तिहत्तर में दिए गए निर्णय के माध्यम से प्रतिपादित संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत संसद के संशोधन की शक्ति को परिसीमित करता है। नंबर ग्यारह, अब प्रश्न है, संविधान का मूल ढांचा या आधारभूत तत्व फंडामेंटल एसेंस क्या है? इस परिप्रेक्ष्य में तथ्य यह है कि मूल ढांचा को परिभाषित करना अभी भी शेष है, किंतु अनेक वादों के तहत दिए गए अपने निर्णयों में सर्वोच्च न्यायालय ने इसके तहत निम्न तथ्यों को समाहित किया। नंबर एक, संविधान की सर्वोच्चता। नंबर दो, सरकार का गणतंत्रात्मक स्वरूप। नंबर तीन, राज्य का पंथ निरपेक्ष स्वरूप। नंबर चार, संविधान का संघीय स्वरूप। नंबर पांच, राज्य का कल्याणकारी स्वरूप। नंबर छह, सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति। नंबर सात, विधि का शासन। नंबर आठ, समता का सिद्धांत। नंबर नौ, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष निर्वाचन। नंबर दस, न्यायपालिका की स्वतंत्रता आदि। नंबर बारह, JAMMU KASHMIR राज्य के विषय में अस्थायी उपबंध संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सत्तर में अंतर्विष्ट किए गए हैं। इस अनुच्छेद के तहत JAMMU KASHMIR को विशेष सांविधानिक दर्जा प्रदान किया गया है। नंबर तेरह, स्मरणीय है कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की स्वतंत्रता के साथ ही JAMMU KASHMIR भी स्वतंत्र हो गया था, किंतु नवोदित राष्ट्र पाकिस्तान द्वारा उत्पन्न की गई परिस्थितियों के फलस्वरूप JAMMU KASHMIR को भारत में विलीन होना पड़ा और आज JAMMU KASHMIR भारत का अभिन्न अंग है। नंबर चौदह, JAMMU KASHMIR का भारत में विलय छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ, जब JAMMU KASHMIR के तत्कालीन महाराजा हरि सिंह ने भारत के साथ अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर किया। नंबर पंद्रह, यद्यपि JAMMU KASHMIR का भारत में विलय अंतिम रूप से हुआ है और यह भारत का अविभाज्य और अभिन्न अंग है, किंतु कुछ मामलों में इसे अन्य राज्यों की अपेक्षा विशेष संवैधानिक अधिकार प्राप्त है। नंबर सोलह, वे तत्व जो इस राज्य को विशेष संवैधानिक दर्जा प्रदान करते हैं संक्षेप में इस प्रकार हैं। नंबर एक, इस राज्य का अपना संविधान है और उसी के अनुसार इस राज्य का प्रशासन संचालित होता है। नंबर दो, भारतीय संविधान के भाग चार और भाग चार का में उपबंधित क्रमशः राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत और मौलिक कर्तव्य से संबंधित प्रावधान इस राज्य में लागू नहीं होते।
नंबर तीन, इस राज्य में मौलिक अधिकारों की संख्या अभी भी सात है और संपत्ति का अधिकार, राइट टू प्रॉपर्टी, एक मौलिक अधिकार है। नंबर चार, पांचवी और छठवीं अनुसूची के प्रावधान जो कि अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों पर प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित है, इस राज्य पर लागू नहीं होंगे। नंबर पाँच, भारतीय संविधान में किया गया कोई संशोधन इस राज्य में तब तक लागू नहीं होगा जब तक कि राष्ट्रपति आदेश द्वारा उन्हें इस राज्य तक विस्तारित न करें आदि।